दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा Chrome Browser Me Dusri Gmail Id Login Kaise Karte Hain, दूसरी जीमेल आईडी में स्विच कैसे करते हैं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। इसके लिए आपको क्या करना है, Chrome Browser को ओपन करना है। अब ऊपर में आपको जीमेल की प्रोफाइल दिखाई देगी, जो पहले से जीमेल आईडी आपने लॉगिन कर रखी है वो प्रोफाइल आपको यहाँ पर या यहाँ पर दिखाई देगी, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपकी जीमेल आईडी यहाँ पर दिखाई देगी, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दो जीमेल आईडी मैंने पहले से Chrome Browser में लॉगिन कर रखी है, अब मुझे तीसरी करना है। तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐड अकाउंट टू डिवाइस, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद कुछ टाइम पेज लोड होगा, यहाँ पर आपके मोबाइल का जो स्क्रीन लॉक है वो आ जाएगा, आपको उसे वेरीफाई कर लेना है, फिंगरप्रिंट से या पासवर्ड डालकर भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी दूसरी जीमेल आईडी ऐड कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दूसरी जीमेल आईडी लॉगिन कर दी है, सॉरी ऐड कर दी है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद जो जीमेल आईडी हमने ऐड की है उसका पासवर्ड हमें यहाँ पर डालना है। पासवर्ड भी मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर I agree पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन होगा, नीचे आपको not now पर क्लिक करना है। इसके बाद कुछ टाइम पेज लोड होगा और Chrome Browser के अंदर आपकी जो दूसरी जीमेल आईडी है वो लॉगिन हो जाएगी। आप देख सकते हैं पहले दो जीमेल आईडी लॉगिन थी, अब हमने यहाँ पर तीसरी कर ली है। अब आपने जो नई जीमेल आईडी यहाँ पर ऐड की है उसके अंदर आपको स्विच होना है तो कैसे होंगे, तो इसके लिए आपको क्या करना है, पहले से जो जीमेल आईडी लॉगिन है उसे आपको यहाँ से पहले हटाना है, साइन आउट करना है। कैसे करेंगे, नीचे साइन आउट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर टिक करना है और कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा टर्न ऑन सिंक, इस पर आपको क्लिक करना है। तो पहले से जो जीमेल आईडी लॉगिन थी वो आपको दिखाई देगी और यहाँ पर आपको एक एरो दिखेगा, इस एरो पर आपको क्लिक करना है। तो दूसरी जो जीमेल आईडी आपने लॉगिन की है वो आपको दिखाई देगी, उसे आपको सिलेक्ट करना है। मैंने सिलेक्ट कर लिया और नीचे आपको यस I am इन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपकी जो दूसरी जीमेल आईडी आपने लॉगिन की थी उसके अंदर आप स्विच हो जाएंगे। बैक आते हैं यहाँ से, आप देखेंगे दूसरी जीमेल आईडी जो हमने लॉगिन की है वो यहाँ पर ऐड हो गई है। इस तरह से दोस्तों आप Chrome Browser के अंदर दूसरी जीमेल आईडी को लॉगिन भी कर सकते हैं और उसके अंदर स्विच भी कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।